धर्मेंद्र ने संजय खान को एक बार चाटा मारा था। ये घटना 1970 के दशक में हुई थी जब धर्मेंद्र और संजय खान दोनों ही बॉलीवुड में अपने करिया की शुरुआत कर रहे थे। कहा जाता है कि संजय खान ने हेमा मालिनी के साथ एक फिल्म में काम किया था और धर्मेंद्र को ये पसंद नहीं आया था। इसके बाद धर्मेंद्र और संजय खान के बीच एक जगड़ा हुआ जिसमें धर्मेंद्र ने संजय खान को चाटा मारा था। कि ये कहानी पूरी तरह से सच नहीं है और इसके बारे में कई अलग-अलग कहानिया है कुछ लोगों का कहना है कि ये घटना कभी हुई ही नहीं थी जबकि अन्य लोगों का कहना है कि ये घटना हुई थी लेकिन इसके पीछे की वजह कुछ और थी किसी भी तरह से ये घटना बॉलीवुट की एक प्रसिद कहानी बन गई है और यह अक्सर धर्मेंद्र और संजे खान के बारे में बात करते समय याद की जाती है काफी अधेयन करके इधर उधर से डाटा इकठा करके ये निशकर्श किया कि धर्म जी ने कभी संजे खान को चाटा मारा ही नहीं था ये सब जूट फैलाया गया धन्यवाद मित्रो कि अधेयर है थेरी एब आहाँ कि अधेयर वेशमार देखा है तेरी आँखों में